कैपिटल टीवी के खास प्रोग्राम यूपी का किस्सा में आपका स्वागत है और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। आज का किस्सा है बरेली से सपा के धमकीबाज विधायक Shahjil Islam से जुड़ा, जिस Shahjil Islam ने सीएम योगी को गोलियों की धमकी दी थी, उसका फन कुचलना सीएम योगी को क्यों जरूरी हो गया है वो आपको किस्से में बताऊंगा और इसकी शुरुआत भी सीएम योगी ने कर दी है। जहां एक तरफ धमकी देने के मामले में पुलिस ने Shahjil Islam पर केस दर्ज करके कार्रवाई तेज कर दी है, तो वहीं धमकी देने के कुछ दिन बाद ही Shahjil Islam के पेट्रोल पंप पर योगी बाबा ने bulldozer चलवा दिया तो उसकी सारी अकड़ ढीली हो गई। आरोप है कि शहजिल ने पेट्रोल पंप का निर्माण बिना नक्शा पास कराए कराया था। साथ ही इस भड़काऊ Shahjil Islam पर सरकारी जमीन पर कब्जा करने के भी आरोप हैं। अब मैं आपको Shahjil Islam के बारे में वो किस्सा बताऊंगा कि जो ये जाहिर करेगा कि वो इस्लामिक कट्टरता के रोग से पीड़ित है और उसका इलाज योगी सरकार को करना ही होगा। दरअसल Shahjil Islam बरेली के राजनीतिक परिवार से है। उससे पहले उसके पिता इस्लाम साबिर और दादा अशफाक अहमद भी बरेली कैंट सीट से कई बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन शहजिल का राजनीति में आना अनायास रहा। ये बात उत्तर प्रदेश में 2002 के विधानसभा चुनाव की है। तब Shahjil Islam के पिता पूर्व विधायक इस्लाम साबिर ने सपा से बरेली कैंट सीट पर नामांकन दाखिल किया था। नामांकन पत्र की जांच में उनका पर्चा कैंसिल हो गया, लेकिन अपने नामांकन के साथ उन्होंने शहजिल का भी नामांकन करा दिया था। ऐसे में उसने अपने पिता का पर्चा खारिज होने के बाद सपा समर्थित प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा और तब प्रदेश में सबसे कम उम्र के विधायक बने। इसके बाद Shahjil Islam 2007 के विधानसभा चुनाव के दौरान बसपा में शामिल हो गए, लेकिन इस बार बरेली कैंट से नहीं बल्कि जिले की भोजीपुरा विधानसभा से बसपा ने प्रत्याशी बनाया। वहां से जीत हासिल की तो मुख्यमंत्री मायावती ने वक्फ का राज्य मंत्री बनाकर लाल बत्ती दी, लेकिन अगले विधानसभा चुनाव 2012 में बसपा ने उनको टिकट नहीं दिया। यहीं से उसने ठान लिया कि जो इस्लामिक कट्टरता को बढ़ावा देने वाली पार्टी है उसको ज्वाइन किया जाए, जिसके बाद उसने मौलाना Taukir Raza की सियासी पार्टी आईएमसी यानी कि इत्तेहाद ए मिल्लत काउंसिल से चुनाव लड़ा और जीतकर फिर विधायक बना। हालांकि बाद में वो आईएमसी छोड़कर सपा में शामिल हो गया। अब यहां आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि जिस मौलाना Taukir Raza की पार्टी से इसने चुनाव लड़ा वो कितना कट्टरपंथी और हिंदू विरोधी है। खुद को धर्मगुरु बताने वाले कट्टरपंथी मौलाना Taukir Raza का एक वीडियो सामने आया था, जिसमें वो कहता है कि मैं हिंदू समाज को कहना चाहता हूं कि जिस दिन नौजवान ने कानून अपने हाथ में ले लिया, जिस दिन वो बेकाबू हो जाएगा, तुम्हें हिंदुस्तान में कहीं पनाह नहीं मिलेगी। हिंदुस्तान का नक्शा हमेशा के लिए बदल जाएगा। यानी कि ये बात Taukir Raza ने कही थी। इस भड़काऊ मौलाना के लगभग हर बयान बांटने वाले साबित हुए हैं और हिंदुओं के खिलाफ नफरत पैदा करने वाले हैं। Taukir Raza की भड़काऊ बयान देने वाली लिस्ट काफी लंबी है और इस पर कई सारे केस भी दर्ज हुए हैं। अब आप समझ सकते हैं कि इसकी ही पार्टी से Shahjil Islam ने ही चुनाव लड़ा तो Shahjil Islam भी कितना कट्टरपंथी होगा और इसके हालिया बयान ने भी ये साफ कर दिया। Shahjil Islam ने 2017 का विधानसभा चुनाव भोजीपुरा से सपा के टिकट पर लड़ा था, लेकिन बीजेपी की लहर में हार गया था। लेकिन इस बार 2022 के विधानसभा चुनाव में इसने सपा के ही टिकट पर चुनाव लड़ा और जीत भी गया। Shahjil Islam की पत्नी आयशा इस्लाम भी चुनाव लड़ चुकी है। उनको साल 2014 में सपा ने बरेली लोकसभा से प्रत्याशी बनाया था, लेकिन उन्हें करारी शिकस्त मिली। बसपा सरकार में आयशा इस्लाम जिला पंचायत सदस्य भी रही। Shahjil Islam के पिता इस्लाम साबिर भी कई बार बरेली से लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं। लेकिन इतना तो साफ है कि Shahjil Islam की सोच कट्टरता को बढ़ावा देने वालों से मिली-जुली है, इसलिए सीएम योगी ने इसका इलाज भी करना शुरू कर दिया है। चलिए अब आपसे लेता हूं विदा, फिर हाजिर हूंगा किसी दमदार खबर के किस्से के साथ। नमस्कार।